नमस्कार, NewsClick में आप सभी का स्वागत है। मैं रौनक छाबड़ा। केंद्र सरकार की नीतियों को मजदूर विरोधी कहते हुए देश भर के संगठन आने वाली 26 तारीख को आम हड़ताल की तैयारियों में जुटे हुए हैं। इसी बीच जहाँ केंद्र सरकार एक बार फिर भारतीय रेल को प्राइवेट हाथों में देने की कोशिश में लगी हुई है, वहीं रेल कर्मी के संघर्षों की तैयारियों के ऊपर बात करने के लिए आज हमारे साथ जुड़े हैं All India Railwaymen Federation के राष्ट्रीय महासचिव शिव गोपाल मिश्रा। शिव गोपाल मिश्रा जी, बहुत बहुत शुक्रिया आज NewsClick को समय देने के लिए, इस इंटरव्यू के लिए। सर, शुरुआत करते हैं हम आज ही के समय की। कोविड का समय चल रहा है, देश भर में इसका असर दिख रहा है और इंडियन railways पे तो कुछ ज्यादा ही दिख रहा है। जहां तक हम जानते हैं trains अभी भी जो पुराना कोविड से पहले का टाइम टेबल था उस पे नहीं चल पा रही हैं देश भर में। पर इसी समय में एक महत्वपूर्ण अनाउंसमेंट होती है जुलाई के महीने में इस साल, जहां पे एक सौ इक्यावन प्राइवेट मॉडर्न trains चलाने की बात की जाती है, जिसके लिए प्राइवेट इन्वेस्टमेंट तीस हजार करोड़ तक की सरकार घोषणा करती है। इसी क्रम में पिछले दिनों इंडियन railways ने 102 नाम निकाले हैं जिनको उन्होंने शॉर्टलिस्ट किया है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट के लिए। All India Railwaymen Federation इस घोषणा को किस तरीके से देखती है और इसका कोविड के समय में आना आप किस तरीके से इसको पढ़ते हैं?
देखिए रौनक जी, आ, मैं इस बात को कई बार कह चुका हूँ और मैं इस बात को समझता हूँ कि हमारे जो आ, रेल मंत्रालय है और भारत सरकार जो है वो कोविड को एक बहाना बना करके या कोविड की आड़ में अपनी जो पॉलिसीज़ हैं privatisation की या निगमीकरण की, उनको लागू करने की कोशिश कर रही है। हालांकि यह बहुत ही क्षोभ का विषय है, क्योंकि रेलवे मिल ने इस कोरोना काल में जो है वो अपने पैर पर खड़े होकर के भारत सरकार का पूरा साथ देने का काम किया। साढ़े दस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने जो है वो आ, एक तरीके से साढ़े दस हज़ार से ज़्यादा ट्रेनों को हमारे लोगों ने चलाया और करीब साढ़े दस लाख लोग जो है वो <clears throat> इस पूरे कार्यकाल में जो है वो बराबर रात दिन कोरोना की परवाह बगैर किए हुए भारतीय रेल को, खासतौर पर मालगाड़ियों को, श्रमिक स्पेशल्स को, स्पेशल trains को चलाने का काम किए। और उसका परिणाम ये हुआ कि 200 से ज़्यादा लोग इन ट्रेनों के ऑपरेशन में, मेंटेनेंस में जो लगे हुए थे, वो कोरोना की वजह से जो है वो जान दे दी उन लोगों ने। और यही नहीं है, लोगों ने बिल्कुल इस समय अपनी जान की परवाह नहीं की और सारे देश के अंदर जो आज उन लोगों ने फ़ूड ग्रेन को, एसेंशियल कमोडिटीज़ को, इन सब चीज़ों को ले जाने का काम किया, तो उसका सिर्फ एक और एक ही कारण ये सामने आया कि आ, हमारे लोग जो हैं उन लोगों ने इस बात को अपने को प्रूव करने का काम किया कि नहीं, हम निश्चित तौर पर रेल को जो है वो एक देश की जनता के लिए समर्पित भावना से काम करेंगे। एक दिन मन की बात में भी माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि रेलवे के कर्मचारियों को हम सलाम करते हैं और उनको कोरोना वॉरियर मानते हैं।
शिव गोपाल जी,
लेकिन जो हमारा तंत्र है उस जो हमारा तंत्र है उसको आपने <clears throat> जो है वो ये सोचा कि इसको प्राइवेटाइज कर दिया जाए, कारखानों को, उत्पादन इकाइयों को जो है वो ले लिया जाए, तो ये चलने वाला नहीं है। हमने सीधे तौर पर विरोध किया है माननीय रेल मंत्री जी से भी और फुल बोर्ड से भी कि ये जो एक सौ नौ लुक्रेटिव रूट्स को आप जो है वो प्राइवेट हाथों में प्राइवेट ऑपरेटर्स को देने की बात कर रहे हैं, All India Railway Federation इसका पुरजोर विरोध करेगा। और हमने तमाम जो रेलवे में काम करने वाले कामगार हैं, उनकी जो एसोसिएशंस हैं, यूनियंस हैं, सबको एक मंच पर लाने का काम किया है। हमने रेल मंत्रालय को इस बारे में नोटिस भी देने का काम किया है। उन्होंने कुछ बातें हमसे की हैं और भविष्य में भी बात करने का वचन दिया है। मैं आपको साफ तौर पर कह देना चाहता हूँ कि हम इनके इस प्राइवेट ऑपरेटर्स की बातों को जो है वो लागू रेलवे में आसानी से नहीं होने देंगे। अभी आपने देखा कि तेजस जो है वो बंद हो गई, तो ये जो मुनाफा कमाने वाले लोग हैं ये रेलवे में आकर के तैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट कर देंगे, ये सब भुलावे वाली बातें हैं। रेलवे जो है वो देश के गरीबों की सेवा में है, तो वो भारत सरकार को समझना चाहिए कि ये उनकी जिम्मेदारी है कि उनको जो है परिवहन की सस्ती और सुलभ सेवाएं दे। ये कोई जो है प्राइवेट ऑपरेटर्स आकर के देने वाला नहीं है। इस तरीके की बातें भारतीय रेल के बारे में नहीं सोची जानी चाहिए।
शिव गोपाल जी, आपने ये तो साफ बयान कर दिया कि यूनियन प्राइवेट नहीं होने देगी railways को, पर अगर हम मोदी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के ही काल में अगर हम देखें जो डिसीजंस लिए गए हैं रेलवे के तहत, आपने अभी तेजस का नाम उठाया जो पिछले साल पहली प्राइवेट ट्रेन बनी चलने वाली, उससे पहले जो रेल कोच फैक्ट्रीज हैं, जो आठ प्रोडक्शन यूनिट्स हैं, उनको कॉर्पोरेटाइज करने की बात उठाई गई, और इसी क्रम में जो रेलवे स्टेशंस हैं उनमें PPP model, public private partnership model को लागू किया गया है। इन सबको देखते हुए आप इंडियन railways का फ्यूचर किस तरीके से देखते हैं? प्राइवेट सेक्टर के हाथ में जाता हुआ तो दिख रहा है, यहाँ पे हम इस चीज से खारिज नहीं कर सकते, तो आप फ्यूचर किस तरीके से देखते हैं इंडियन railways का? फिर
देखिए, भारतीय रेल के फ्यूचर की बात तो अपनी जगह है। जो देश का भविष्य है वो निजी पूंजीपतियों के हाथ में सौंपने की नीतियाँ हैं सरकार की, और मैं ये मानता हूँ कि सरकार को नीति बनाने का अधिकार है, पॉलिसी जो भी सरकार आए वो अपने हिसाब से बना सकती है। लेकिन सरकार को, जो लोकहित की सरकार है, जनहित की सरकार है, मैं समझता हूँ कि उसको जनता के हित के बारे में सोचना चाहिए, लोकहित के बारे में सोचना चाहिए। इसलिए ये जो निर्णय है सरकार के कि हम पब्लिक सेक्टर को बेचने का काम करेंगे, हम रेलवे को जो है प्राइवेटाइज करने का काम करेंगे, रेलवे के जो नवरत्न हैं एक तरीके से हमारे पब्लिक सेक्टर जो सस्ते इंजन बना रहे हैं, सस्ती कोचेज बना रहे हैं, अच्छी कोचेज बना रहे हैं, हम उनकी जगह जो है वो प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स को लाएँगे। ये सारी चीज़ें जो हैं वो देश हित में नहीं है और सरकार को इस तरीके की बातें नहीं करनी चाहिए। हाँ, हम कहीं फेल कर रहे हो तो आप ज़रूर इस बात का अधिकार रखते हैं कि आप उसको ठीक करें। बट अगर हम एल्स्टॉम के कोच आपने छः करोड़ रुपए में खरीदी और आज हम नब्बे लाख रुपए में, बानवे लाख रुपए में उसको रायबरेली में बना रहे हैं। आपने एबीबी के इंजन जो हैं वो अट्ठाईस करोड़ रुपए में खरीदे, उनको आज हम जो है वो नौ करोड़ रुपए से भी कम में जो है वो बना रहे हैं, उनसे बेहतर हार्स पावर बना रहे हैं, उनसे बेहतर शक्ति के इंजन तैयार करने का काम कर रहे हैं। तो अगर हम बेहतर जो है आउटपुट दे रहे हैं, बेहतर प्रोडक्शन दे रहे हैं, हमारे लोग रात दिन मेहनत करके उनको आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं, तो सरकार को इस बारे में विचार करना चाहिए और इस तरीके की जो योजनाएँ हैं उनके ऊपर रोक लगानी चाहिए। मैं तो सरकार से यही कह रहा हूँ, अगर मानेंगे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मानेंगे तो then भी हम लोग मजबूर होंगे संघर्ष करने के लिए।
संघर्ष करने के लिए मजबूर होंगे। इसी क्रम में मैं आगे भी बढ़ना चाहता था, क्योंकि पिछले ही दिनों जो रिपोर्ट्स आ रही थी उनका रिपोर्ट्स के मुताबिक रेलवे में आपने एक जगह पे कहा कि जो national coordination committee of railway man struggle है वो वापस से रिकॉन्स्टिट्यूट होने जा रही है। हमारे दर्शकों के लिए मैं बता दूँ, रेलवे की जो 1974 की जो एक हिस्टोरिक जो स्ट्राइक जिसको कहा जाता है, उसमें नेशनल कोऑर्डिनेशन जो कमेटी है स्ट्रगल की, जिसने सारे यूनियंस को एक साथ एक मंच पे खड़ा किया था, उसने एक बहुत एक अहम योगदान दिया था और वही वापस से रिकॉन्स्टिट्यूट करने की बात की जा रही है। ये आने वाले समय में कितना रेलवे मैन स्ट्रगल को एक किस राह पे लेके जाएगा, अगर शिव गोपाल जी आप इस पे थोड़ा दर्शकों को बताएँ।
देखिए, बात यह है कि जब सवाल रेलों के बिकने का हो, जब सवाल रेलों के निजीकरण का हो, जब सवाल रेलों के एक तरीके से जो है वो ये फैसला सरकार कर ले कि हमें जो है वो रेलों को जो है वो निजी हाथों में सौंपना है, कारखानों को जो है वो एक तरीके से हम जो है वो निगमीकरण करना है और निगमीकरण तो एक ब्रेक जर्नी है, इसके बाद में निश्चित तौर पे उनका निजीकरण भी होगा अगर उनका निगमीकरण हो गया। तो ये बात जो है वो मुझे लगता है कि देश हित में नहीं है और ये बात जो है वो हमारे उपभोक्ताओं के हित में भी नहीं है। इस सवाल को कोई भी एक संगठन या कोई भी एक यूनियन या कोई भी एक फेडरेशन का सवाल नहीं है। ये सवाल जो है वो रेल में काम करने वाले सभी कामगारों का सवाल है। वो चाहे कैटेगरिकल एसोसिएशंस में काम करते हों और चाहे वो दूसरे दूसरी जमातों में अपने अपनी विचारधाराओं के अनुसार दूसरे फेडरेशन और यूनियन में काम करते हों, वो रिकग्नाइज हो सकते हैं, वो अनरिकग्नाइज हो सकते हैं, वो एक सवाल नहीं है। सवाल यह है कि अगर रेलों को इस निजीकरण की मार से बचाना है, निगमीकरण की मार से बचाना है, तो हमें तमाम लोगों को एक साथ एक मंच पर इकट्ठा होने का काम करना पड़ेगा। हमने अपने तमाम साथियों से बात की और बात करने के बाद में मैं इस नतीजे में पहुंचा कि हमारे तमाम साथी हमारे विचार से सहमत हैं। और जब हम लोगों ने पीछे बात की उनतीस तारीख को, तो सत्रह एसोसिएशन और यूनियंस एक साथ एक मंच पर इकट्ठा होने का काम किए। हम लोगों ने एक प्लानिंग कमेटी बनाई है, वो प्लानिंग कमेटी जो है वो इश्यूज को शॉर्टलिस्ट कर रही है। बहुत लंबा चौड़ा एजेंडा रखने का काम नहीं करेंगे और एक स्ट्रेटजिक प्लान बना करके भारत सरकार को नोटिस देंगे कि भाई हमारा ये सोच है। एक बात तो ये है। दूसरी बात है कि All India Railway Federation ने अपने वर्किंग कमेटी में इस बात का फैसला लिया था कि भारतवर्ष में सात हज़ार छः सौ के करीब रेलवे स्टेशन है और ये जो सवाल है वो खाली रेलवे में इनका सवाल नहीं निजीकरण का। निजीकरण का जो सवाल है वो हमारे तमाम उपभोक्ताओं का सवाल है, समाज का सवाल है, देशवासियों का सवाल है। तो हम इस पर खाली रेलवे मैन क्यों संघर्ष करें? तो हम लोगों ने फैसला किया है कि हम सात हज़ार छः सौ स्टेशनों पर रेल बचाओ देश बचाओ कमेटियां बनाएंगे, save railway save nation committee बनाएंगे और उनमें हम तमाम जो समान विचारधारा के लोग हैं उनको जोड़ेंगे, उनमें हम जर्नलिस्ट को इकट्ठा करेंगे, हम उसमें उपभोक्ताओं को लाएंगे, हम उसमें वकीलों को जोड़ेंगे, डॉक्टरों को जोड़ेंगे, जो किसान मूवमेंट के लोग हैं उनको जोड़ेंगे, जो दूसरे मूवमेंट के लोग हैं सबको जोड़ेंगे और जोड़ करके देश में इन रेलों के जो नीलामी है या रेलों के निजीकरण है उसके खिलाफ एक देश में जन आंदोलन खड़ा करने का काम करेंगे। इस दिशा पे हम लोग बढ़ने का काम कर रहे हैं। जहाँ तक एन सी सी आर एस का सवाल है, हमारे रेलवे के तमाम जो साथी हैं विभिन्न विचार विभिन्न एसोसिएशंस में काम कर रहे हैं, यूनियंस में काम कर रहे हैं, वो लोग, उन लोगों ने मन बनाया कि हम सन चौहत्तर में एन सी सी आर एस के झंडे के नीचे जुड़ने का काम किया था। अब आज एक वक्त फिर आ गया है कि हम सारे जो रेल के लोग हैं वो फिर एक बार N C C R S के झंडे के नीचे इकट्ठे हों, सरकार के जो है वो मंसूबों को नाकामयाब करने के लिए। और मुझे बहुत खुशी है कि सारे लोगों ने इसको एक्सेप्ट किया है और हम तमाम लोग मिलकर के इसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे। हम शुरुआती दौर में सरकार से बातचीत करेंगे, रेल मंत्रालय से बातचीत करेंगे और आशा करेंगे कि वो हमारी बात को समझने का काम करेंगे और अगर नहीं समझेंगे तो फिर लड़ाई तो एक विकल्प है हमारे लिए।
उसी लड़ाई में अगर मैं पूछूँ, जिस तरीके से 1974 की वो कमेटी अभी बनने का काम ले रही है और आपने विभिन्न प्रकार के जितने भी कार्यक्रम चल रहे हैं अभी रेलवे सेक्टर में यूनियन के द्वारा, उसके बारे में आपने बताया, तो क्या इसी क्रम में क्या आने वाले समय में हम ये भी देख सकते हैं कि रेलवे मैन फिर से स्ट्राइक पे जाएँ? क्योंकि पिछले सालों में हमने ये तो देखा है कि स्ट्राइक नोटिस सबमिट होता है, पर वो स्ट्राइक फिर जा नहीं पाती, वो सरकार से बातचीत में ही रह जाती है।
देखिए रौनक भाई, एक बात तो निश्चित मान करके चलिए कि हड़ताल जो है वो कोई रसगुल्ला नहीं है, हड़ताल कोई ब्रेकफास्ट या लंच या डिनर नहीं है, हड़ताल कोई इंटरटेनमेंट नहीं है। हड़ताल जो है वो गंभीरता के साथ अपनी मांगों को मनवाने का एक तरीका है। ये बात आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि हमने बहुत बार स्ट्राइक के लिए बैलेट लिया है, स्ट्राइक के नोटिस दी हैं, लेकिन अगर सरकार ने हाथ बढ़ा करके और प्रधानमंत्री के हस्तक्षेप से या रेल मंत्री के हस्तक्षेप से उन्होंने इंटरवेंशन करके और चीज़ों को जो हमने मांगा है, हम मानते हैं कि हमको सौ परसेंट नहीं मिला, उन्होंने पचास परसेंट दे दिया, हमने उस पर समझौता करने का काम किया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और हम चाहते भी नहीं हैं कि देश की जनता को तकलीफ में डालने का काम हो। देश की अर्थव्यवस्था वैसे ही बहुत ख़राब है, हम उसको और ख़राब नहीं करना चाहते। तो हम एक जिम्मेदार ट्रेड यूनियन की तरह काम कर रहे हैं। जिम्मेदार ट्रेड यूनियन का काम यही होता है कि अपने लोगों के जो हक हैं उनको भी दिलवाए और साथ इसके देश के जो देश के सामने जो चुनौतियां हैं उनको भी जो है वो बहुत बढ़ाने में सहयोग नहीं करें। क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है कि जिस दिन हम हड़ताल की बात करेंगे उस दिन देश पैरालाइज्ड हो जाएगा, देश की जो तमाम जो इकोनॉमी है वो ध्वस्त होने का काम होगा। आज भले लोग इसकी कल्पना नहीं करते हों, लेकिन हम लोगों ने इसको सन चौहत्तर में भी देखा है, सन साठ में भी देखा है।
तो हम नहीं चाहते कि इस तरीके की हालात देश के अंदर बने। लेकिन अगर सरकार इस बात के लिए एडमेंट हो जाए कि नहीं, हमें रेलें जो हैं वो किन्हीं उद्योगपतियों को सौंप देनी है, हमें निजी हाथों में सौंप देनी है, हम रेलों को निजीकरण करने पे तुल जाएँगे, तो हमारे पास भी कोई विकल्प नहीं होगा इसके अलावा कि हम सन चौहत्तर की एक बार फिर पुनरावृत्ति करें और फिर जो है वो देश की में जो है वो सरकार को एक उनकी चुनौती को स्वीकार करें और चुनौती स्वीकार करते हुए रेलों को बचाने का काम करें। हमारे पास इसके अलावा कोई विकल्प नहीं होगा। ऐसी स्थिति में अगर हमें संपूर्ण हड़ताल पर जाना होता है तो हम निश्चित तौर पर हड़ताल पर भी जाएँगे और उसमें संकोच नहीं।
शिव गोपाल जी, हम हड़ताल की बात कर रहे हैं। आने वाले 26 तारीख को, 26 नवंबर को सेंट्रल trade unions ने एक आम हड़ताल का आह्वान दिया है एक दिन के लिए। अगर मैं आपसे जानना चाहूँ रेलवे मैन का उसमें क्या भागीदारी रहेगा, किस तरीके से AIRF जो है उसमें हिस्सेदार रहेगी, अगर आप ये बताएँ।
देखिए, All India Railwaymen's Federation का जी एक बहुत सोच है, आज से नहीं है। ये एक तकरीबन सोलह साल से हमारा ये सोच है। हमने इस विषय को कलकत्ते के अंदर जो है वो डेढ़ दिन बहस किया इस मसले पर, और हम लोग इस नतीजे पर पहुँचे कि एक दिन की हड़ताल जो है वो रेलवे मैन के लिए संभव नहीं है, क्योंकि एक दिन की हड़ताल आठ घंटे की हड़ताल होती है। आठ घंटे की हड़ताल में हमारी जो शिफ्ट है, रेलवे मैन जिस हिसाब से काम करता है, तो वो शिफ्ट जो है वो <coughs> सेवेंटी टू आवर्स में पूरी होती है। तो अगर हम ऐसी कोई हड़ताल करते हैं जिसमें कि आठ घंटे के लिए हड़ताल हो, तो पता चलेगा कि चार पांच शिफ्ट में काम करने वाले लोग तो गैर हड़ताली हैं, एक शिफ्ट वाला हड़ताली हो गया। 1968 में जब हमने एक दिन की हड़ताल की तो इतना ज़बरदस्त विक्टिमाइजेशन हुआ और यही हालत हुई कि एक शिफ्ट में काम करने वाले लोग बुरी तरीके से विक्टिमाइज हो गए। हम लोगों ने एक मन बना लिया कि नहीं, ये एक दिन की हड़ताल जो है वो रेलवे मैन के लिए संभव नहीं है। <coughs> अब रह गया सवाल सेंट्रल ट्रेड यूनियन के लोग जो हैं वो हमसे बाहर नहीं है, हम उनसे बाहर नहीं हैं। हमने सेंट्रल ट्रेड यूनियन के सामने इस सवाल को रखा कि भाई हम हमारे से वो अलग नहीं है, हम उनसे अलग नहीं है और हम भी central union, central trade union के साथ हैं। लेकिन हमने उनसे अपील ये की, मैंने स्वयं की <coughs> सॉरी, कि आप ये जो समस्याएँ हैं जिनको कि लेकर के हम लोग लड़ाई का काम कर, करने जा रहे हैं, ये मांगे एक दिन की हड़ताल से पूरी नहीं हो सकती। इसके लिए अनिश्चितकालीन हड़ताल का फैसला करना चाहिए।
साथियों ने इस बात को गंभीरता से लिया भी, लेकिन मुझे नहीं मालूम है किस मजबूरी में हर बार वो एक दिन की हड़ताल बात करते हैं। हमने उनको ये बात कहने का काम जरूर किया है कि एक दिन की हड़ताल से ये समस्याओं का हल नहीं होगा। इन समस्याओं का हल तभी होगा जब तमाम केंद्र सरकार के संगठन इकट्ठा होकर के अनिश्चितकालीन हड़ताल की बात करेंगे और अगर हमारे केंद्रीय श्रम संगठन मिल करके अनिश्चितकालीन हड़ताल की बात करेंगे तो हम पूरे तौर पर उस हड़ताल में शाना बसाना शामिल होंगे, रादर उसकी अगुवाई करने का काम करेंगे। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक ये 26 तारीख की हड़ताल की बात है, पहले भी जो एक दिन की हड़तालें हुई हैं उसमें All India Railway Federation ने <coughs> उनको अपना समर्थन देने का काम किया है और कोशिश की है कि हर जगह धरना हो, प्रदर्शन हो। जो नैतिक समर्थन है वो All India Railway Federation ने हमेशा उनको दिया है। 26 तारीख को भी जो हड़ताल है उसका All India Railway Federation पूरी ताकत से नैतिक समर्थन देने का काम करेगी। और ये निश्चित है कि अगर हमें हड़ताल की बात अगर करी जाए तो आठ घंटे की हड़ताल रेलवे मैन के लिए पॉसिबल नहीं है। जिस दिन संपूर्ण जो है वो हड़ताल की बात होगी, अनिश्चितकालीन हड़ताल की बात होगी, All India Railway Federation सबसे आगे झंडा लेकर के खड़ा होगा और निश्चित तौर पर लड़ेगा। मुझे आशा है कि आने वाले कल में जब हम अपनी लड़ाई का अनिश्चितकालीन हड़ताल का फैसला करेंगे, सारे केंद्र सरकार के जो श्रम संगठन हैं, केंद्रीय श्रम संगठन हैं, वो अप्रिशिएट करेंगे और वो भी हमारे साथ शामिल होने का काम करेंगे, ऐसी मुझे आशा है।
चलिए, एक दिन की 26 तारीख की हड़ताल को नैतिक समर्थन देते हुए आपने अनिश्चितकालीन हड़ताल की बात की है कि उसमें AIRF सबसे आगे रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया शिव गोपाल मिश्रा जी आज हमसे बात करने के लिए। बहुत शुक्रिया।